Technology, तकनीकी प्रगति हमारे लिए लाभ है या हानि है, आइए इसे हम समझते हैं। Technology के अपने लाभ हैं, परंतु आधुनिक विश्व में इसका एक बड़ा खतरा भी है। तकनीकी प्रगति ने भोग विलास तथा मौज मस्ती, material सेंस enjoyment को सरलता से प्राप्य बना दिया है, ईजिली अवेलेबल। मौज मस्ती से अभिप्राय क्षणिक सुख से है। हम सोचते हैं कि मौज मस्ती ही हमारे हृदय को स्थायी सुख एवं उपलब्धि प्रदान करेगा। वस्तुतः यह सोच एक बड़ी भूल है। पहले ही भौतिक संसार के प्रलोभन में जकड़ी आत्मा अज्ञानता के अंधेरे में कैद है, ऊपर से तकनीकी प्रगति की बमबारी। यह प्रगति यदि शारीरिक रूप से नहीं तो कम से कम मानसिक रूप से हमें मौज मस्ती के अड्डों पर पहुंचा सकती है। अपने बंद कमरे में बैठे हम tv की बड़ी स्क्रीन पर बहुत कुछ देख सकते हैं या MOBILE से लोगों से जुड़ सकते हैं, परंतु हर समय बाहर देखने के कारण हम अपने अंदर देखना भूल गए हैं। परिणाम क्या है? मनोरंजन मनोरंजन के इतने साधन होते हुए भी हम बोर होते हैं, सदैव असंतोष छाया रहता है। Vedic शास्त्र, महान संत तथा स्वयं हमारे अनुभव सिखाते हैं कि सुख के लिए इच्छित वस्तु प्राप्त करने पर भी सुख हमसे दूर बना रहता है। हमारी अतृप्त इच्छाएं हमें अधिकाधिक प्राप्त करने के लिए उकसाती हैं। हमारी स्थिति सुगंध की खोज में भटक रहे उस हिरण के समान हो जाती है जो नहीं जानता कि सुगंध का स्रोत उसके पेट में है। परंतु बारंबार असंतोष का अनुभव करने के बाद भी क्या मौज मस्ती के अवसरों को मना कर पाना संभव है? Vedic शास्त्र इसका आश्वासन देते हैं। मूल रूप से हम सब आत्मा हैं, भगवान श्री krishna परमात्मा हैं और हम उनके अंश हैं। अपनी मूल स्थिति में हमारे हृदय में krishna के प्रति सहज आकर्षण है। सृष्टि की कोई भी परिस्थिति उस आकर्षण को नष्ट नहीं कर सकती। वह कुछ समय के लिए अवश्य ढका जा सकता है। वस्तुतः श्री krishna के प्रति आत्मा का आकर्षण भौतिक संसार के सारे प्रलोभनों से कहीं अधिक प्रबल है, परंतु जिद्दी बच्चों के समान हम श्री krishna से स्वतंत्र रहकर भोग करने के लिए कटिबद्ध हुए बैठे हैं।
लोहा सहज चुंबक के प्रति आकर्षित होता है, परंतु उसके ऊपर चढ़ा जंग उसे चुंबक से आकर्षित होने से रोक देता है। भगवान से अलग रहकर भोग करने की इच्छा जीवात्मा की चेतना पर चढ़ा जंग है। लोहा लोहे को काटता है। श्री krishna के प्रति आकर्षण को जागृत करने में Technology की प्रगति हमारी सहायता भी कर सकती है, बशर्ते हमें इसकी कला का ज्ञान होना चाहिए। हमें Technology का सही उपयोग krishna भक्ति में आगे बढ़ने के लिए करना आना चाहिए। आप krishna भक्ति के व्हाट्सएप, फेसबुक या दूसरे सोशल मीडिया के ग्रुप्स से जुड़ सकते हैं, पर हमें केयरफुल रहना चाहिए। Technology के दुरुपयोग से हमारा जीवन बर्बाद हो सकता है।